आप लोग कैसे हैं आप आप लोग सभी अच्छे होंगे और आज का मेरा वीडियो पसंद आये तो प्लीज उसको लाइक जरूर कर दे और जो भी मेरे चैनल पे नए हैं उन सभी से मेरी डिक्वेस्ट है कि वो पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और नीचे आने वाले बेल आइकन को भी दबा दें ताकि मेरे आने वाले सारे वीडियो की नोटिफेकेशन उनको पहले मिल सके तो चलते हैं हम अपना वीडियो स्टाट करते हैं कि आज मैं पाइपिंग का वीडियो लेकर आई हूँ कि गले में कैसे पाइपिंग लगाते हैं इसके लिए सबसे पहले मैंने यह तरची तरची पटियां काट ली हैं यह देखिए मैंने लगभग एक इंच चौड़ी पटियां काटी हुई है और अब मैं इन सभी पटियों को जोड लूँगी हैं मैंने सिल लिया है एक एक करके मैंने यह लगभग तीन पटियों को जोड़ा है तीन पटियों की जो लंबाई है वो गले के लिए काफी हो जाएगी इसके बाद मैंने एक तरफ से इस पूरी पाइपिंग की जो पट्टी है इसको सिलाई कर दिया है लगवग आधा इंची से भी कम मैंने इसको मोड दिया है पॉन इंची हम कह सकते मोड दिया है इसके बाद जो बिना मुड़ी हुई साइड है उस साइड से हम गले में पाइपिंग को सिलना शुरू कर देंगे और आगे की साइड हम थोड़ा सा मोड देंगे पूरी पट्टी को हम इसी टाइप से गले में सिल देंगे और अब में देखिए मैंने लास्ट तक पूरी में जो पाइपिंग की पट्टी थी मैंने उसको एक्स्ट्रा कपड़ा है अंदर की साइड से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको में निकाल रही हूँ कट करके और मैं इसी टाइप से फूरी में जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको कट कर दूगी ताकि जब में हम पाइपिंग मोडे गे तो जो एक्स्ट्रा कपड़ा है वो बाहर की साइड दिखाई ना दे और हम बीच बीच में कट लगा देंगे कट हम ऐसे लगाएंगे कि जो सिलाई है उस पे कट नहीं जाना चाहिए और हलका हलका हम कट लगा देंगे पूरे गले में अब इसके बाद में देखिए हम इस टाइप से पाइपिंग को मोड के रख देंगे और जितना मोटा हमको पाइपिंग बनानी है उसके अकॉर्डिंग हम इसको मोड देंगे और सिलाई कर देंगे बस इस टाइप से हम पूरी पाइपिंग अपनी धीर दिर करके शिल देते हैं और हमारी पाइपिंग बनकर रेडी हो जाएगी फिर मैं जेते हैं अबनानी हैऑई झाल झाल